घर का राशन ख़त्म हो गया है भाई, फटाफट से काम करते हैं, घर के लिए थोड़ा सा राशन का सामान लेकर आते हैं। वैसे भी काफ़ी दिनों से मैं गया नहीं हूँ सामान वगैरह लेने के लिए, और साथ ही देखेंगे थोड़े कपड़े वपड़े भी ले लेंगे। ठंड का माहौल हो रखा है लॉस सैंटोस के अंदर, ऐसे अगर घूमूंगा तो बीमार डेफिनेटली पड़ने वाला हूँ मैं। अरे यार सुबह सुबह कहाँ जा रहे हो? बस कुछ नहीं, घर का सामान लेने के लिए जा रहा हूँ भाई, बहुत दिन हो गए घर का सामान लिए। यार कलुआ यार कुछ भी लेने जा भाई, मेरे लिए बर्गर जरा लेता आइयो। यार एक तो तेरा क्या सीन है भाई चौप, जहाँ भी जाओ जिधर भी जाओ इसे बर्गर ही खाने हैं हर जगह। ये अगर किसी प्रॉब्लम में भी फंसा होगा ना भाई तब भी ये सिर्फ बर्गर के बारे में ही सोचता है। क्या करूँ भाई कलुआ, थोड़े पसंद है मुझे, थोड़े मतलब बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे। अरे हमारे लिए भी पिज्ज़ा वगैरह लेकर आ जाना है यार। अबे देखता हूँ मैं, अभी पहले जाने तो दो। जैसे घर का मुझे क्या क्या सामान लेना है, बहुत सारा सामान लेना है गाइज, बहुत सारी चीज़ों की कमी है। वैसे आखिरी बार मैं लिटरली मैं दो तीन महीने पहले गया था घर का सामान लेने के लिए, और उसके बाद सीधे आज जा रहा हूँ। एक सेकेंड, वहाँ पर एक डॉग क्या कर रहा है भाई? हेलो डॉगी ब्रो, सामने देखो भाई ज़रा, वहाँ पर एक कुत्ता भौंक रहा है, बट भौंक किस पे रहा है ये? कोई है क्या उधर? और कुत्ता किसका है ये? कौन अपना कुत्ता यहीं छोड़ के भाग गया? एक सेकेंड ऊपर चलते हैं, उसके गले में कॉलर होगा, इसका मतलब पालतू है, वरना ऐसी आवारा कुत्ता होगा वो। वेट वेट, किस पे भौंक रहा है ये? नहीं भाई गर्दन में इसकी कोई कॉलर वॉलर पट्टा वट्टा तो नज़र नहीं आ रहा है, इसका मतलब ऐसी ही है। लेकिन ये भौंक किस पे रहा है? हेलो डॉगी ब्रो, क्या हो गया? कहाँ पे भौंक रहा है तू? इधर कुछ है क्या तेरा? अरे कैसे भौंके जा रहा है ये, पता नहीं गाइस, इधर पेड़ की तरफ देख के भौंक रहा है कि कहाँ देख के भौंक रहा है। हेलो, ओए कुछ एक्सप्लेन करेगा? लेकिन यार मैं अभी क्या बात कर रहा हूँ, वो क्या ही एक्सप्लेन करेगा मुझे। डॉगी भाई हेलो, कुछ प्रॉब्लम है तुझे? पेड़ पे तो कुछ नहीं है यार, डेफिनेटली वो पेड़ को तो देख के भौंक नहीं रहा, कुछ और ही देख के भौंक रहा है। क्या मुझे मुझे देख के भौंक रहा है? लेकिन मैं तो अभी आया हूँ। नहीं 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 भाई, कुछ तो गड़बड़ है कहीं, इस जगह पे तो कुछ गड़बड़ नहीं है जहाँ पे ये खड़े होके भौंक रहा है। हेलो डॉगी ब्रो, हेलो। अबे भाग गया ये तो यार, भाग गया लिटरली में। है इतनी एक तो देर से ही है यहाँ पर भौंका, ऊपर से मैंने कुछ जानने की कोशिश की तो भाग गया। और डॉगी ब्रो, अबे अबे भागता ही जा रहा है ये तो। वो डॉगी तो गया गाइस, बट कोई बात नहीं, दिक्कत की क्या बात है, हमारे पास खुद का भी एक डॉगी है। चौप भाई जरा बाहर आई हो। मैं कलुआ क्या हो गया बे, लेकर आ गया तू बर्गर? अबे जरा बाहर तो आ भाई, तेरी जरूरत है। shinchan पिंचन तुम लोग भी आओ भाई, कुछ तो गड़बड़ लग रही है यहाँ पर। अरे हो क्या गया यार? अबे आओ तो सही। मैं कलुआ भाई लेकिन क्यों यार? अबे आओ ना भाई। अरे ठीक है यार, आ रहे हैं आ रहे हैं, रुक जाओ। ओके यहीं पर यहीं पर गाइस वो डॉगी खड़े होके भौंक रहा था। क्या क्या दिक्कत क्या है इस जगह पे, पता नहीं। आ, एक काम करना, बड़ी वाली ड्रिल मशीन लेकर आना। अरे लेकिन क्यों यार? अबे ले कर तो आओ तुम लोग। अरे ये तुम कर क्या रहे हो यार? अबे भाई साहब कलुआ क्या कर रहा है इस जगह पे, खुदाई को कर रहा है इस जगह पे, बर्गर है क्या?
अब चौप के बच्चे बर्गर वर्गर नहीं है और ना ही यहाँ पर पिज्जा है। लेकिन हम लोगों ने कब कहा कि यहाँ पर पिज्जा है? नहीं मतलब कुछ भी नहीं है यहाँ पर। तो फिर खोद क्यों रहे हो यार? अबे यार मेरी बात सुनो ध्यान से, मैं भी निकल ही रहा था सोचते सोचते कि क्या क्या सामान लेना है। तभी मैंने यहाँ पर एक कुत्ते को भौंकते हुए देखा और वो कुत्ता बार बार यहीं पे भौंक रहा था। तब मैंने सोचा कि शायद पेड़ पे देख के भौंक रहा हूँ, लेकिन पेड़ पे कुछ भी नहीं था, ना इधर कोई बंदा था। इसका मतलब इस जगह के ऊपर ही खड़े होके वो भौंक रहा था, मतलब कुछ तो प्रॉब्लम है इस जगह में। अरे लेकिन क्या प्रॉब्लम है यार? वो तो अभी इस जगह को खोदने से ही पता चलेगा। भाई जगह तो अंदर से काफी ज्यादा टाइट लग रही है और देखो अंदर किसी चीज को खोदते हैं जमीन वमीन तो वहां से क्या निकलती है नॉर्मली? मिट्टी, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन यहाँ पर जो धूल उड़ेगी जरा तुम लोग उस पर गौर करना। ये धूल ऐसा लग रहा है जैसे किसी आ, मतलब सीमेंट वाली दीवार पे मैं खुदाई कर रहा हूँ। देख रहे हो भाई धूल देख रहे हो तुम लोग एक बार? इसका मतलब अंदर, अरे इसका मतलब अंदर कोई सीक्रेट बेस या फिर कुछ है क्या? भाई मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, या तो खजाना वजाना हो सकता है या तो सीक्रेट बेस हो सकता है। कुछ तो गड़बड़ है भाई यहाँ पर, डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। तो जैसा कि मैं कह रहा था भाई डेफिनेटली इस वाली जगह पे कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। इतनी सारी मिट्टी निकालने के बाद, इतनी सारी मिट्टी हटाने के बाद गाइस यहाँ पर भाई ये चीज़ मिली है। और मैं जब उस ड्रिल मशीन से खुदाई कर रहा था तो ये इस वाली चीज़ पे ड्रिल चल रही थी, जिस वजह से वो सीमेंट वाली धूल निकल रही थी, ना कि कोई डर्ट या फिर मिट्टी वाली धूल। और देख सकते हो यहाँ पर पूरा एक सीक्रेट बेस बना हुआ है, सीक्रेट बेस की एंट्रेंस है। घास वास भी निकली पड़ी है भाई सीक्रेट बेस के एंट्रेंस के पाइप में से। इसका मतलब ये ज्यादातर यूज नहीं होता होगा सीक्रेट बेस। अरे लेकिन ये बनाया किसने? अब ये तो फिलहाल शायद अंदर ही जाके पता चलेगा कि ये किसने बनवाया है और क्यों बनवाया है। लेकिन एक बात तो है, कलुआ क्या बात है, इस सीक्रेट बेस की कोई ना कोई दूसरी एंट्रेंस भी जरूर होगी। अरे तुम्हें वो कैसे पता है यार? वो मुझे इस वजह से पता है क्योंकि भाई इस वाली एंट्रेंस से मान ले अगर कोई अंदर जाता होगा या बाहर निकलता होगा तो इतनी सारी डर्ट थोड़ी ना हटाएगा। अरे हाँ यार ये तो बात है। इसका मतलब कोई ना कोई दूसरी एंट्रेंस भी होगी इस सीक्रेट बेस की, जहां से कोई ना कोई आता जाता होगा इस सीक्रेट बेस के अंदर, और इसको बना रखा होगा इस वाली एंट्रेंस को एज एन इमरजेंसी एग्जिट। समझ रहे हो तुम लोग? अरे हाँ यार सब कुछ समझ में आ रहा है हमें। कलुआ समझ गया बे, ये सीक्रेट बेस के दो गेट है, एक तो इमरजेंसी और एक नॉर्मल। ये तूने इमरजेंसी वाला खोल दिया है। बिल्कुल सही चौप। और शायद से उस डॉगी को कुछ तो भाई अजीब लगा होगा यहाँ पर, इसलिए वो भौंके जा रहा था। खैर जो भी हो, क्या तुम लोग रेडी हो अंदर जाने के लिए? अरे बिल्कुल रेडी है यार। एक काम करूँ क्या, मैं देख कर आऊँ अंदर? फिलहाल तुम लोग बाहर ही रुको क्योंकि भाई कुछ भी खतरा हो सकता है। मैं कलुआ यार, मैं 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 तो वैसे भी नहीं आना चाहता यार, तू एक बार जा अंदर, वापस जिंदा लौट के आ, तब हम लोग देखेंगे। अरे हाँ यार हमारा भी यही कहना है। अच्छा ठीक है ओके।
यार डर तो मुझे भी लग रहा है, अंदर कुछ लफड़ा वफड़ा हो गया तो पंगे वंगे हो गए तो। ओए मैं भी क्यों अकेले जाऊं बे, तुम लोग जाओ मेरे से पहले। अरे हम तो नहीं जाएंगे यार। कलुआ यार तू जा भाई, तू हम में से सबसे ज़्यादा समझदार है, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है, सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है भाई। बात तो तुम लोग एक्चुअली में ठीक ही कह रहे हो भाई, सबसे ज़्यादा स्ट्रांग सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट मैं ही तो हूँ। अरे तो इसलिए तो कह रहे हैं यार, पहले तुम जाओ, तुम अगर देख कर आ गए अंदर से बाहर फिर हम लोग जाएंगे। ठीक है गाइज चलते हैं फटाफट से सीक्रेट बेस के एंट्रेंस पर और देखते हैं। अबे कहाँ कूद गया मैं। <laughs> देखते हैं क्या है इसके अंदर, कितना बड़ा है ये सीक्रेट बेस, और शायद हमें पता चले कि ये सीक्रेट बेस आखिरकार बनवाया किसने है। ओके लेट्स गो, शायद से इस पहाड़ के नीचे ही है ये पूरा secret base. Okay let's go guys, तुम लोग एक काम करो फटाफट से जाकर वीडियो को लाइक कर दो अभी तक लाइक नहीं किया है तो, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं अंदर, लेट्स गो। ओए हेलो एक सेकेंड, कहाँ ये गिर के आ गया यार अंधेरे से कमरे में। अरे यार पहाड़ के नीचे क्या बना रखा है ये, बहुत ही ज़्यादा अजीबो गरीब सी जगह लग रही है गाइस। हेलो ये कैसी दीवारें हैं यहाँ पे? हेलो कोई सुन सकता है मुझे? यार पहाड़ के नीचे आगे में एक दरवाज़ा है, अंधेरा क्यों है वैसे इतना? ओके कोई है तो नहीं यहाँ पर। वेट गाइस कोई भी हो सकता है भाई, हम लोग ऐसे अंधाधुंध नहीं जा सकते हैं आगे की तरफ। Let me check, let me check. Okay नहीं कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है। भाई साहब ये तो क्या, ये सारी की सारी जगह पहाड़ के नीचे है। हेलो अरे भाई लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? यहाँ पर कुछ म्यूजिक डिस्क लगी पड़ी है भाई, यहाँ पर कुछ स्टाइलिश कैप्स रखी पड़ी हैं, यहाँ पर एक से एक जैकेट, एक से एक लेगिंग्स और जैकेट, और साथ ही साथ यहाँ पर देखो भाई हाफ जैकेट्स रखे पड़े हैं। भाई साहब क्या महंगे महंगे कपड़े लग रहे हैं ये। ये देखो यहाँ पर कुछ और कैप्स रखी पड़ी हैं। क्या सीन है ये, लैंप देखो कितना ब्यूटीफुल, ये सोफा कितना प्यारा है, पीछे गोल्डन म्यूजिक डिस्क्स हैं, सिल्वर डिस्क है। भाई क्या है ये, कौन सी जगह आ गया मैं ये? सीरियसली मैं गाइस मुझे नहीं यकीन हो रहा कि मैं ये कहाँ पर ही आ चुका हूँ, लेकिन ये पूरी की पूरी जगह अपने घर के नीचे है, मुझे अभी तक बिल्कुल भी नहीं यकीन हो रहा है। ओके इमरजेंसी एग्जिट कहाँ से होगा, I have no idea. बाकी गिटार देखो, ये एक सेकंड, ये वाला गिटार देखो भाई क्या मस्त लग रहा है। ये तो मेरे पास भी है, exact same to same model और पीस मेरे पास भी है गाइज ये वाला। इसके अलावा ये वाला भी एग्जैक्ट सेम और सेम और मॉडल पीस मेरे पास भी है। मैं भी थोड़ा गिटार का शौकीन हूँ, वो कभी बजाता नहीं हूँ, वो बात अलग है। बाकी ये ये भी अलग है और ये नहीं है मेरे पास। ये जो एक वाइट वाला है और एक ये जो रेड एंड येलो कलर के कॉम्बिनेशन वाला गिटार है, दोनों काफी बढ़िया है। लेकिन मुझे कोई बताएगा ये क्या ड्रामा चल रहा है मेरे घर के नीचे? रिकॉर्ड ए स्टूडियोज, ये कौन सा स्टूडियो है? है मेरे घर के नीचे म्यूजिक स्टूडियो बन रखा है भाई, ये तो मुझे आज ही पता चला है। ये सीसीटीवी वगैरह लगे पड़े हैं कुछ। यहाँ पर एक महंगा सा कंप्यूटर रखा है, यहाँ पर telephone, record a studios, fire alarm, क्या है ये, कुछ समझ में नहीं आ रहा भाई मुझे। सीरियसली में मेरे घर के नीचे पूरा का पूरा ये म्यूजिक स्टूडियो बना हुआ है भाई। फिलहाल ये स्टूडियो अभी यहीं ख़त्म नहीं हो रहा है, यहाँ आगे की तरफ पूरी एक गैलरी बनी हुई है। एक ज़रा तुम लोग चीज़ देखो, मैं आया कहाँ से? मैं आया भाई इधर की तरफ से, ठीक है। यहाँ से ऊपर की तरफ टनल है, टनल क्या वो पाइप है जिसके थ्रू मैं आया। shinchan पिंचन ऊपर ही होंगे। ओए आवाज़ आ रही है भाई? हेलो मेरी अंदर से, हेलो। अरे आ रही है यार, आ रही है। भाई साहब कल बहुत ही कम आवाज़ आ रही है भाई, तुम लोगों की भी बहुत ही कम आ रही है आवाज़। ओके तो अभी चलते हैं आगे। मैंने इस जगह को एक्सप्लोर किया, कोई बंदा तो मिला नहीं भाई। कौन है ये सीक्रेट बेस को बनाने वाला? किसकी हिम्मत हुई मेरे घर के नीचे सीक्रेट बेस बनाने की? इस दरवाजे को खोलकर आगे की तरफ चलते हैं। पूरी भाई लंबी चौड़ी यहाँ पर गैलरी बनी हुई है। ओके यहाँ पर भी डिस्क टंगी पड़ी है भाई। लिटरली में जिसने भी सीक्रेट बेस बनवाया ना भाई, डेफिनेटली म्यूजिक का बहुत बड़ा शौकीन लग रहा है। पूरा स्टूडियो बनवा दिया है यार। सीक्रेट बेस कहाँ से लग रहा है अब ये? ये तो पूरा स्टूडियो है। ये है लाउंज, लाउंज एरिया, ठीक है। और यहाँ देखो ये आर ए स्टूडियोज के लोगो बने हुए हैं। यहाँ पर ये रिकॉर्डिंग का सेटअप है। फिर यहाँ पर देखो बर्गर वर्गर और दारू की बोतलें। अबे कोई था क्या यहाँ पे? लग रहा है भाई बर्गर वर्गर क्यों वरना रखे होंगे यहाँ पर। गिटार कितने सारे हैं। मुझे तो लग रहा है गाइस कोई ना कोई डेफिनेटली अभी यहाँ पर था, शायद भाग गया है। रुको रुको ढूंढ लेंगे, कोई दिक्कत की बात थोड़ी ना है। फिलहाल ये था लाउंज, ठीक है। इधर एक और एरिया है, आगे की तरफ चलते हैं। भाई साहब कितनी बड़ी जगह है ये, मेरा पूरा घर ले लिया है क्या इन लोगों ने? मेरे पूरे घर के नीचे ही है क्या पूरा का पूरा सीक्रेट बेस? भाई यहाँ तो माइक वाइक लगे पड़े हैं। गाना गाऊं क्या एक? मैं छोड़ो यार, मैं गाना गाने के लिए थोड़ा ना आया हूँ। लेकिन ये सब क्या है? ये पूरा रिकॉर्डिंग के लिए सर्वर रूम है। कोई बात होती है ये भाई? रिकॉर्डिंग के लिए अलग ही सर्वर रूम। ओके मैं आया कहाँ से था? मैं कहाँ से आया था? एक सेकंड, हाँ मैं यहाँ से आया था। ओके आगे की तरफ चलते हैं। यहाँ पर ओके शीशा लगा हुआ है, एक शीशा, नाइस। इधर की तरफ ये रिकॉर्डिंग का सर्वर रूम है। आगे की तरफ चलते हैं। भाई ये सब कुछ मेरे घर के नीचे बना हुआ है, मुझे अभी तक यकीन नहीं हो रहा है। इधर के बाथरूम वाथरूम है क्या? अरे भाई ये क्या रूम है? ये ऐसी खाली रूम है, शायद प्लानिंग कर रहे होंगे इस रूम में भी कुछ बनवाने की। और इधर क्या है? ओहो ये मेन रिकॉर्डिंग रूम है, सिंगर वाला। भाई साहब ये तो सीरियसली में एक रिकॉर्डिंग स्टूडियो बन रखा है भाई। ओए wait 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 wait, वहाँ पर बंदे दिख रहे हैं मुझे कुछ। अरे मैं कहाँ छुपूं? रुको रुको, उन, उन लोगों ने मुझे देखा तो नहीं? पता नहीं गाइस उन लोगों ने मुझे देखा कि नहीं, बट डेफिनेटली वहां पर बंदे थे। सारे गिटार लगे पड़े हैं इधर। डेफिनेटली वो देखो गाइस वहां पर तीन बंदे हैं। कौन है लेकिन वो? और ये यहाँ पर इन लोगों ने बनवाया होगा डेफिनेटली, पक्का। अरे यार मेरे घर का क्या हाल कर दिया है भाई इन लोगों ने। मेरे घर के नीचे पूरा रिकॉर्डिंग स्टूडियो बनवा दिया। कोई कोई बात होती है ये? ऐसे कोई करता है किसी के घर का हाल भाई? ये देखो सोफा वोफा पूरा कब्जा सही कर लिया है। कितनी अलग अलग तरीके की डिफरेंट डिफरेंट लाइट्स लगवा दी है पूरे घर में। ये कौन सा रूम है?
एक तो रूम ही नहीं खत्म हो रहे हैं यहाँ पर, दुनिया भर के रूम ही रूम है, रूम ही रूम है। ओके ये बाहर आ गया मैं। ओके तो इस वाले गेट में घुसा तो वो बंदे कहाँ दिखे थे मुझे? मैं तो कंफ्यूज हो रखा हूँ गाइज, शायद इस रूम में बंदे मुझे वो दिखे थे। ओके ये एक और रूम है, इधर भी एक लाउंज एरिया है, ये दूसरा एरिया है गाइस, दो दो एक जैसे ही रूम है यहाँ पर। फिलहाल वो बंदे मुझे दिखे थे, कहाँ दिखे थे वो बंदे मुझे यार, मैं तो कंफ्यूज हो रखा हूँ भाई बहुत बुरी तरीके से। ये देखो ड्रम वाला एरिया भी है यहाँ पर, ड्रम का पूरा सेटअप है आगे की तरफ। फिलहाल वो बंदे इधर से दिख ही नहीं रहे भाई, उधर से ही दिख रहे हैं। रुको रुको रुको, उनकी बात सुनने की कोशिश करते हैं। डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो बात कर ही रहे होंगे जिससे हमें पता चल जाएगा, हिंट मिल जाएगी कि आखिरकार ये है कौन। एक काम करता हूँ मैं जल्दी से इस पियानो के पीछे छुप जाता हूँ, जल्दी जल्दी। बहुत ही बढ़िया, थोड़ा सा और क्लोज जाने की कोशिश करूँ। नहीं नहीं यहीं से सुनने की कोशिश करते हैं, आखिर में ये बात क्या कर रहे हैं।
अरे यार क्या मस्त जगह बना डाली है हम लोगों ने।
अरे बिल्कुल यार बिल्कुल, यकीन नहीं हो रहा है कि इस फ्रैंकलिन के घर के नीचे हमने इतना तगड़ा सीक्रेट बेस बनवा दिया है।
नहीं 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 नहीं, सीक्रेट बेस नहीं, सीक्रेट स्टूडियो।
अरे हाँ मतलब सीक्रेट स्टूडियो, ये सब तुम्हारी वजह से ही है यार, तुम इतने ज़्यादा म्यूज़िक के शौकीन हो, वरना हम तो नॉर्मल सीक्रेट बेस ही बनवाने वाले थे।
क्या करूँ यार, म्यूजिक मुझे कुछ ज़्यादा ही पसंद है। गिटार बजाने से लेकर पियानो से लेकर ड्रम बजाने तक सब कुछ में मुझे मज़ा आता है, इसलिए मैं खर्चा कर रहा था तो मैंने सोचा चलो इसको पूरा एक म्यूजिक स्टूडियो की तरह बना देते हैं, इसलिए इसको पूरा लुक दे दिया यार म्यूजिक स्टूडियो का।
बाकी अगर उस फ्रैंकलिन को पता चल गया तो?
अरे कभी नहीं पता चलेगा उसे। हम लोग दिन में मस्त अपना चोरी वोरी करेंगे, इधर उधर लूटपाट मचाएंगे, और जब भी पुलिस वाले हमारे पीछे पड़ेंगे हम लोग आकर इस सीक्रेट बेस में छुप जाएंगे। बहुत ही मस्त आइडिया है।
और हाँ, अगर जब भी बोर होंगे, मान लो पुलिस वाले काफ़ी लंबे टाइम तक हमें ढूंढ रहे हैं और हम लोग बोर होंगे, तो हम लोग मस्त यहाँ पर सिंगिंग कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, ड्रम बजा सकते हैं यार।
बिल्कुल मज़ा आएगा इस म्यूजिक स्टूडियो में।
भाई साहब ये तो तीनों के तीनों चोर हैं, लिटरली में चोर है भाई। और सीक्रेट बेस नहीं, सीक्रेट स्टूडियो। ये लोग चोरियां करते हैं, पुलिस वाले जब इनके पीछे पड़ते हैं तो पुलिस वालों से बचने के लिए ये यहाँ पर आके छुप जाते हैं, और जब तक पुलिस वाले इन लोगों को बाहर ढूंढते रहते हैं तब तक ये लोग अपना मस्त टाइम पास करते रहते हैं, इतने सारे ड्रम और ये पता नहीं क्या क्या रखा हुआ है इनसे। और जब पुलिस वाले भाई ढूंढना बंद कर देते हैं तो फिर से ये सीक्रेट बेस से बाहर निकलते हैं, चोरियां करते हैं, पुलिस वाले पीछे पड़ते हैं, फिर यहाँ पे आके छुप जाते हैं। भाई इनकी ऐसी की तैसी। रुको भाई आज इन लोगों को बताता हूँ मैं। आज तो ये लोग गए भाई, आज तो। अब एक सेकेंड एक सेकेंड यार, मेरे बेसबॉल बैट कहाँ है? ये रहा। आज तो गए ये लोग, इनके बजाता हूँ फटाफट से। Hello excuse me, hello excuse me sir.
अरे Franklin.
Yes definitely bro Franklin, समझे? समझ में आया कुछ? हेलो हेलो बोलो जरा, बोलो तुम्हारी ऐसी। ओए तू तू अभी तू अभी है बेहोश नहीं हुआ? निपटा दिया गाइस इन बंदों को। अब एक काम करेंगे फटाफट से बेहोशी हुए हैं, ये मरे तो हैं नहीं, तो इनको फटाफट से बाहर निकालेंगे और फिर उसके बाद सिंपली हम लोग इन्हें कहीं ठिकाने लगा देंगे, कहीं फेंक वेंक के आ जाएंगे भाई। जब इनको होश आएगा तब तक ये लोग कहीं और ही चले जाएंगे और हम लोग इस सीक्रेट बेस को अपना कर लेंगे। यस, मैं इसे अपना बना लेने वाला हूँ, मुझे काफ़ी बढ़िया इंटरेस्टिंग लगी ये चीज़, तो मैं इसे अपना बना लेने वाला हूँ। मुझे नहीं आता वैसे कुछ भी बजाना इनमें से, लेकिन सीख जाएंगे। और मैं इस पूरे के पूरे सीक्रेट स्टूडियो को खुद के लिए रख लेने वाला हूँ। और गेट जो है सीक्रेट एंट्रेंस इस सीक्रेट स्टूडियो में आने की, उसको पूरा इस तरीके से लॉक करवा दूंगा मैं, ताकि मेरे अलावा कोई आ ही ना पाए। तो सिंपली इन बंदों का ये स्टूडियो हमेशा के लिए हो जाएगा मेरा। भाई ये देखो ड्रम भी है पूरा यहाँ पर फुल एकदम, बजाओ। लेकिन बजता कैसे है मुझे नहीं पता। ड्रम स्टिक कहाँ है भाई? अरे ड्रम स्टिक कहाँ रखी है इन लोगों ने, पता नहीं कहाँ रखी है। खैर छोड़ो, बजाओ भाई बजाओ, बिंदास बजाओ। फिलहाल इन लोगों को बाहर ठिकाने लगाने की कोशिश करता है। चलो।
अरे यार ये फ्रेंड भैया को गए हुए इतनी देर हो गई, अभी तक आए क्यों नहीं?
मैं भाई मुझे तो कुछ गड़बड़ लग रही है, अंदर कलुए के संग कुछ हो तो नहीं गया?
पता नहीं यार, कुछ भी हो सकता है। हमें क्या करना चाहिए यार, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा।
मैं मैं तो कह रहा हूँ भाई हम लोग भी अंदर ही चलते हैं।
अरे लेकिन फ्रेंड भैया की तरह हमें भी कुछ हो गया तो?
तो क्या करें, तुम लोग ही बताओ।
अरे मैं तो कह रहा हूँ यार पुलिस को बुलाते हैं।
पुलिस को बुलाते हैं? पुलिस क्या करेगी इसमें?
अरे पुलिस हेल्प करेगी यार, पुलिस के संग जाएंगे हम लोग अंदर और देखेंगे कि आखिरकार फ्रेंड भैया को हुआ क्या है।
तो हाँ ये तो बात सही है।
अरे तो चलो चलो यार पुलिस को कॉल करो।
भाई लेकिन कॉल कौन करेगा?
अरे तुम करो यार। नहीं नहीं तुम करो।
भाई तुम करो भाई। अरे यार आज तो भाई कुछ मिला ही नहीं, सुबह से कुछ इंटरेस्टिंग, ना ही हाथ में एक चोर लगा और ना ही किसी बड़ी चोरी को होने से मैंने रोका।
अरे sir hello hello sir hello sir.
कौन चिल्ला रहा है ये ऊपर से?
अरे हेलो सर मैं चिल्ला रहा हूँ।
कौन है बेटा कौन? अरे ये तो कोई छोटे छोटे बच्चे लग रहे हैं, बोलो बेटा।
अरे सर हमारे फ्रेंड भी अंदर चले गए और अटक गए हैं यार, प्लीज उनकी हेल्प करो निकलने में।
क्या अंदर? मैं भाई साहब यार हमने तो अभी तक कॉल भी नहीं किया था, आप कहाँ से आ गए? मैं तो अभी इस रास्ते से जस्ट निकल रहा था।
अरे वाह यार हमारी किस्मत लगता है अच्छी है, आज बिना बुलाए पुलिस आ गई। अरे हेलो सर प्लीज हमारी मदद करो।
अरे ज़रा मुझे बताओगे ठीक से हुआ क्या है?
अरे हमारे फ्रेंड भी है वो अंदर इस सीक्रेट बेस के अंदर देखने के लिए गए और काफी देर हो गई अभी तक वो वापस नहीं आए।
अच्छा ये सीक्रेट बेस किसका है?
पता नहीं है तो।
क्या तुम्हारे घर के पास ही सीक्रेट बेस है और तुम्हें पता ही नहीं है?
अरे अब क्या करें, चलो ना प्लीज बचाओ हमारे फ्रेंड भैया को।
ओके ओके चलते हैं, आ जाओ तुम लोग भी आ जाओ।
अरे लेकिन डर लग रहा है।
डरो मत, मैं हूँ तुम लोगों के संग, आ जाओ फटाफट। अरे यार यहाँ तो बहुत ही ज़्यादा अंधेरा है। अरे कहाँ गए तुम?
नाम क्या बताया था? वो फ्रैंकलिन। अरे तुम लोग मुझसे पहले ही आ गए। वैसे तुम लोगों का नाम क्या है?
अरे मेरा नाम shinchan है और मेरा नाम पिंचन है। और सर मेरा नाम चौप है।
ओके ओके और उसका जो खो गया उसका नाम फ्रैंकलिन था ना?
यस सर फ्रैंकलिन ही नाम था।
चलो ढूंढना शुरू करते हैं। फ्रैंकलिन! फ्रैंकलिन कहाँ हो तुम? हम तुम्हारी जान बचाने के लिए आए हैं। फ्रैंकलिन! फ्रैंकलिन कहाँ हो तुम? हेलो फ्रैंकलिन पुलिस! पुलिस आई है तुम्हारी जान बचाने के लिए। हेलो फ्रैंकलिन! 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 अरे एक सेकंड, यहाँ पर तो कोई है। वहाँ तक जाने का रास्ता कहाँ से है? यहाँ से होगा शायद। ओके हाँ यहाँ पर। अरे ये क्या? कौन हो तुम? फ्रैंकलिन कौन है?
हेलो सर मैं हूँ मैं।
फ्रैंकलिन को क्या किया तुमने?
सर वो फ्रैंकलिन थोड़ी ना है।
अच्छा फ्रैंकलिन को क्या किया तुमने?
सर फ्रैंकलिन वो भी नहीं है।
अरे नहीं, फ्रैंकलिन को ये तुमने क्या कर दिया?
सर फ्रैंकलिन वो भी नहीं है सर।
अरे तो फ्रैंकलिन कौन है?
सर फ्रैंकलिन तो मैं हूँ।
फ्रैंकलिन तुम हो? तुम्हारी जान को खतरा था, तुमने तो यहाँ पर बाकियों की जान ले ली है।
सर एक्चुअली मैं वो जान नहीं ली है।
ओके तो इसका मतलब तुम एक क्रिमिनल हो, तुमने तीन तीन लोगों की जान ली।
सर मैंने जान नहीं ली है सर मेरी बात तो सुनो।
Franklin you are under arrest.
अरे लेकिन आपको यहाँ पर किसने बुलाया?
Shinchan Pinchan और ढोप।
सर चौप नाम है मेरा।
हाँ हाँ उसने।
क्या?
तुम्हारे पीछे जो ये shinchan पिंचन चॉप है, ये लेकर आए हैं मुझे।
अबे तुम लोग पुलिस को क्यों लेकर आए यार? अरे यार तुम्हारी चिंता हो रही थी, पुलिस वाले जा रहे थे, बुला लिया हमने। भाई साहब कल एक तो तेरी जान बचाई। जान कहाँ बचाई, तुम लोगों ने मेरी जान फंसा दी।
Franklin you are under arrest. अब चलो मेरे संग, वरना तुम्हें बेहोश करके ले जाऊंगा मैं।
सर मेरी बात तो सुनो।
कुछ भी नहीं सुनूंगा मैं। यहाँ पर तीन तीन लाशें दिख रही हैं और तुम कहते हो बात सुनो। डंडा तुम्हारे हाथ में है, ये तीनों लोग यहाँ पर मरे पड़े हैं, इसका मतलब तुमने ही मारा होगा।
अरे लेकिन फ्रेंड भैया ये तो उल्टा हो गया यार, हम तो तुम्हारी जान बचाने आए थे और तुम लोगों ने मुझे फंसा दिया।
चलो बाहर निकलो, चलो मेरे संग।
सर सर मेरी बात सुन लो एक बार।
बहुत हो गया ड्रामा, तुम्हें मेरे संग चलना ही होगा, वरना मुझे और भी तरीके आते हैं।
ठीक है चल रहा हूँ सर, लेकिन मेरी गलती नहीं है।
चलो बाहर।
अरे सर सच में आप मेरे को गलत समझ रहे हो।
shinchan पिंचन चौप, तुम लोग भी बाहर चलो। अब तो ये फ्रैंकलिन गया, इतनी बड़ी गलती करके कह रहा है कि इसकी गलती नहीं है। तुझे तो अब मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला फ्रैंकलिन, तू तो गया, तीन तीन लोगों को उड़ा दिया तूने।
सर मैं आपको कितनी बार बताऊं, मैंने गलती नहीं की है सर।
तुम्हें चलना पड़ेगा पुलिस स्टेशन और तुम्हारी ज़िंदगी बीतेगी अब जेल के अंदर। तीन तीन लोगों को टपकाया है।
अबे shinchan पिंचन बचाया तो नहीं लेकिन उड़ा दिया मुझे, मतलब जेल में करवा दिया, फंसा दिया यार मुझे। सर मेरी बात सुनो, मैं मेरा वो सीक्रेट बेस नहीं है।
तुम्हारा नहीं है तो किसका है?
सर वो जो तीन बंदे पड़े हुए थे उनका था वो।
इसका मतलब तुमने उसका सीक्रेट बेस भी कब्जाने की कोशिश की। अब तो तुम पक्का जेल से बाहर नहीं आने वाले।
अरे सर आप गलत समझ रहे हो, मेरी बात तो सुनो। वो सीक्रेट बेस मेरा नहीं है और मुझे वो सीक्रेट बेस की आज एंट्रेंस मिली तो मैं सोचने लग गया कि ये सीक्रेट बेस है किसका, तो मैं उस सीक्रेट बेस के अंदर गया तो वहाँ पर मुझे वो तीन बंदे मिले, तो डर के मारे तीनों बंदों को मैंने उड़ा दिया।
क्या? कुछ समझ में नहीं आया, जरा एक्सप्लेन करोगे?
सर वो सीक्रेट बेस मेरा है ही नहीं, वो उन तीनों बंदों का था और वो तीनों चोर के चोर थे सर, चोर।
अच्छा।
और सर मैंने उन लोगों को मतलब उन लोगों की आवाज़ सुनी, उन लोगों के बारे में सुना, तो वो लोग चोर थे, चोरियां करके और पुलिस वालों से बचने के लिए उस सीक्रेट बेस का इस्तेमाल करते थे।
अब तो तुम पक्का बाहर नहीं आओगे।
क्यों?
क्योंकि तुम तीन चोरों की मदद कर रहे थे अपने घर के नीचे सीक्रेट बेस बनवा कर।
अरे लेकिन वो सीक्रेट बेस मैंने बनवाया ही नहीं है सर।
कुछ भी हो, तुम तो गए जेल के अंदर हमेशा के लिए।
अरे यार ये पुलिस वाला समझता क्यों नहीं है? अरे सर मैंने कुछ भी क्राइम नहीं किया है। हेलो सर, अरे सर प्लीज़ छोड़ दो, बे मतलब में पकड़ के लेके आ गए हैं भाई। मैंने लिटरली में कुछ नहीं किया, मैं तो अपने घर के नीचे बने बनाए सीक्रेट बेस को जस्ट एक्सप्लोर कर रहा था। अरे हाँ एक और चीज़ सर, वो बंदे तीनों मरे थोड़ी ना है, मैंने तो बस जस्ट बेहोश किया उन्हें।
अच्छा, वो तो जब वहाँ पर चेक करूँगा मैं तब पता चल ही जाएगा, तब तक तुम जेल के अंदर पड़े रहो।
अरे सर भाई ये मान नहीं रहा यार, नहीं छोड़ेगा लगता है, जेल में डाल के ही रहेगा। अरे सर प्लीज़ छोड़ दो मुझे।
मैं चलता हूँ, अब हमेशा के लिए यहीं पर रहो तुम।
अबे यार बेमतलब में वो पुलिस वाला मेरे को क्यों डाल रहा है जेल के अंदर? मेरा तो वो ना वो सीक्रेट बेस था, ना वो उन तीनों बंदों को मैं जानता था, और ना ही भाई उनको मारने वाला था मैं। मैंने तो जस्ट बेहोश किया था उन लोगों को। अरे यार इतने इतनी छोटी सी चीज़ पे कोई जेल के अंदर डालता है। और एक तो ये shinchan पिंचन भाई, इन लोगों ने अलग ही दिमाग खराब कर रखा है। मैं अंदर मतलब आज तक मेरे संग कभी ऐसा हुआ है कि मैं मुसीबत में फंस गया हूँ, चाहे कितने भी गुंडे आ जाएं भाई सबकी गर्दन तोड़ मड़ोड़ के निकल जाता हूँ मैं। लेकिन यहाँ पर देखो भाई, ये बंदे भाई पुलिस वाले लेकर आ गए कि कहीं फ्रैंकलिन को कुछ होना गया। अब क्यों होगा मुझे कुछ? अरे यार, और टाइमिंग तो देखो एग्जैक्ट उसी टाइमिंग पर जब उन तीनों बंदों की मैंने खोपड़ियां उड़ाई, बैट मेरे हाथ में था, उसी वक्त पुलिस वाले को लेकर आ गए और उसको लग रहा है कि मैंने उन लोगों को टपका दिया है उसका बेस कब्जा करने के लिए। क्या करूं, मेरा तो दिमाग खराब हो रहा है। क्यों लेकर गया था मैं ये बेसबॉल बैट? वेट, अबे मेरे पास गन और शॉटगन भी तो है। मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं क्या सोच रहा हूँ गाइस, जेल को ओपन कर दिया जो है, भाग लेते हैं यहाँ से और भाग के मैं उसी सीक्रेट बेस में छुप जाऊंगा। क्या बोलते तुम लोग, यही करें क्या? यही करते हैं गाइस। चलो भाई, यस यस यस, ये पुलिस वाला तो अपने काम में लगा होगा, ठीक है। मैं यहाँ से भाग जाऊंगा फटाफट से।
लॉस सैंटोस के सारे पुलिस वाले मेरे पीछे पड़ जाएंगे। और जो वो तीन चोर इस्तेमाल करते थे तरीका, मैं एग्जैक्टली वही तरीका इस्तेमाल करूंगा। जब पुलिस वाले मेरे को ढूंढ रहे होंगे, मैं जाके अपने उसी सीक्रेट बेस के अंदर छुप जाऊंगा गाइस। और जब तक बाहर नहीं आऊंगा जब तक मामला शांत नहीं हो जाता। और मामला शांत होने के बारे में मुझे कौन बताएगा? ऑब्वियसली shinchan पिंचन और चॉप बताएंगे। सो लेट्स गो। प्रॉब्लम किस बात की है? जिस सीक्रेट बेस की वजह से मैं यहाँ पर आया, अब वो सीक्रेट बेस ही मुझे बचाएगा। लेट्स डू दिस गाइस। वैसे भाई उन लोगों ने वो सीक्रेट बेस बनवाया कब हमारे घर के आगे? हम तो रोज वहीं पे रहते हैं, पता नहीं उसकी शायद दूसरी एंट्रेंस से घुस के बनवाया हो। फिलहाल इस गेट को तोड़ते हैं। Come on come on come on, let's go let's go, भागो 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 भागो, सब तोड़ दो। ये तो शायद खुला ही था। चलो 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 चलो, nice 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 nice, भागो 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 भागो, फटाफट से फटाफट से फटाफट से, गेट खुल जा गेट खुल जा। गाड़ी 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 चाहिए, गाड़ी चाहिए, किसी की गाड़ी है क्या? वहां पर एक गाड़ी है। चलो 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 चलो, ट्रक वाले भाई हट जा सामने से, पुलिस वाले आ गए। ओए भागो, ए किधर भागू मैं? Okay okay nice nice nice, इधर पार्किंग पार्किंग में किसी की गाड़ी है बढ़िया सी। ये वाली ये वाली ये वाली गाड़ी ले लेते हैं। चलो ये वाली ठीक है, ये वाली, हाँ ये वाली ठीक है। चलो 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 जल्दी से तोड़ो गाड़ी का गेट, मतलब गाड़ी का गेट क्या, गाड़ी की खिड़की, और निकलो निकलो भाई निकलो यहाँ से, फटाफट से निकलो, जल्दी जल्दी जल्दी। Okay nice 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 nice. और पुलिस वालों को थोड़ा सा अपने पीछे भगाते हैं और थोड़ा सा दौड़ाते हैं भाई ने, और जब ये लोग थक जाएंगे तब हम लोग जाएंगे अपने घर की तरफ और मैं अपने सीक्रेट बेस में जाके छुप जाऊंगा। भाई साहब देख रहे हो तुम लोग, जिस सीक्रेट बेस की वजह से मैं जेल में पहुंचा, पुलिस वालों ने पकड़ा, अब उस सीक्रेट बेस की वजह से ही मैं पुलिस वालों से अपनी जान बचाऊंगा। चलो अभी पुलिस वाले फिलहाल फाइव स्टार है अपने पीछे, लेकिन ये फाइव स्टार बहुत ज़्यादा है भाई, क्योंकि इसमें हेलीकॉप्टर भी शामिल है और हेलीकॉप्टर वाले कहीं भी पीछा नहीं छोड़ते हैं। लेकिन मैं ऐसे पीछे छुड़ाऊंगा अपने सीक्रेट बेस के अंदर छुप के। सबसे पहले तो मुझे काफ़ी ज़्यादा लंबा ट्रैवल करना है। I guess इतना लंबा ट्रैवल ठीक है भाई, मैं एयरपोर्ट के पास हूँ। अब एक काम करते हैं, फटाफट से अपने घर निकलने की कोशिश करते हैं, और जैसे ही घर पहुंचूंगा मैं गाड़ी को कहीं दूर ही छोड़ देने वाला हूँ, या फिर गाड़ी रास्ते में बदल लूंगा, ऐसा कुछ तो करूंगा भाई। और उसके बाद पुलिस वाले भाई मेरे को ढूंढते ही रहेंगे और मैं उस सीक्रेट बेस के अंदर गायब हो जाऊंगा। चलो एक काम करते हैं, गाड़ी की बजाय बाइक ले लेते हैं, बाइक को छुपाना थोड़ा ईजी होता है। ओ भाई पुलिस वाले की गाड़ी उड़ा दी मैंने बिना कुछ किए ही। बाइक मैंने एक देखी थी यहाँ पर एक बंदे के पास, कहाँ भाग गया वो बंदा अपनी बाइक लेके। बाइक्स भी तो बहुत कम चलती हैं लॉस सैंटोस में, यही तो ड्रामा है भाई। मैं बाइक इसलिए चाह रहा हूँ भाई क्योंकि मैं उस सीक्रेट बेस में जाऊंगा तो ऑब्वियसली गाड़ी बाइक को इधर उधर छुपाना पड़ेगा, वरना पुलिस वालों को तो पता ही चल जाएगा कि मैं कहाँ गया हूँ। इसीलिए बाइक चाहिए मुझे, लेकिन बाइक मिले तब ना। एक बाइक मिली है, मिली है, मिली है, बाइक दे भाई, चल चल बाइक दे, चल भाई बाइक दे फटाफट फटाफट फटाफट। Okay okay okay, nice nice nice, चलो चलो चलो, हेलो पुलिस वाले हो भाइयों, बाय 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 बाय।
ओके नाइस बाइक मिल गई है भाई हमें। अभी फटाफट से हमें निकलना है गाइस अपने घर की तरफ और सिंपली बस पुलिस वालों से स्केप करना है। Let's do this, let's do this. वैसे गाइस अभी तक तुम लोगों ने भाई इंस्टाग्राम और एक्स पर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लो गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। फिलहाल घर में ऑलमोस्ट बस पहुंच ही गया, इतना मान लो भाई, बस ऑलमोस्ट पहुंच गया मैं। यहाँ से थोड़ा सा ऐसे ड्रिफ्ट से करनी है बाइक के साथ, पुलिस वालों से स्केप करते करते इस वाले रास्ते पे आ गया। इस रास्ते से अपनी गली के अंदर मुड़ जाना है। चलो चलो चलो, मेरी गली कहाँ है? आ, मेरी गली आ गई। अब बस इस गली में मुड़ के, क्या गोलियां पड़ रही है भाई, पिछवाड़े पे एक गोली लगी है देखो। ओके फटाफट फटाफट से इस बाइक को इधर कहीं छुपा देते हैं। चलो चलो चलो, nice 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 nice, बस बस इधर ही ठीक है। अरे नहीं छुपा पाया मैं, ये तो पुलिस वाला यहीं पे आ गया। अरे एक सेकंड का मौका भी तो चाहिए मुझे बाइक वाइक छुपाने के लिए। पुलिस वाले आते ही जा रहे हैं, कहाँ पर छुपाऊं मैं इस बाइक को? हाँ यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। अरे नहीं रुकी मेरी बाइक सही टाइम पे। किधर जाऊँ मैं, किधर जाऊँ? हाँ इधर की तरफ ठीक है। चलो गाइस चलो चलो चलो, ठीक है भाई, इतनी जगह मैं भी छुपा दूँ वही बहुत बड़ी बात है। और फटाफट मुझे पैदल बिंदास दौड़ना है, नहीं नाक पे भी गोली मार दी इन लोगों ने। जल्दी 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 जल्दी, ऐसे पेड़ों में छुपते हुए छुपते हुए फटाफट से सीक्रेट बेस की तरफ भागो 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 भागो, बाय बाय, किसी को बताना मत मैं यहाँ पर हूँ। हेलो एवरीवन, पुलिस वाले बाहर अभी मुझे ढूंढ रहे हैं और काफी ज्यादा सीक्रेटली मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। ओके पुलिस के फाइव स्टार्स ब्लिंक करने शुरू हो चुके हैं। मे बी उनकी रेंज से तो मैं बाहर आ चुका हूँ ऑब्वियसली। फिलहाल ये ब्लिंक करते करते स्टार बस रुक जाएं, उस तरीके से मैं सिंपली पुलिस वालों से स्केप कर जाऊंगा। काफ़ी स्लो हो चुके हैं ये स्टार्स भाई, बस ये रुक जाएं फिर तो स्केप हूँ मैं। और ये स्केप करके मज़ा ही आ जाएगा भाई। क्या लिटरली तगड़ा हम लोगों ने यहाँ पर गेम खेला है। <laughs> पुलिस वालों ने भाई ढूंढने की भी कोशिश नहीं की मुझे ढंग से। जो भी हो गाइस, तुम लोगों को आज की वाली वीडियो बढ़िया लगी हो तो वीडियो को जाकर लाइक कर देना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करो गाइस। यस अभी अभी जाओ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। इंस्टाग्राम और एक्स पर फॉलो नहीं किया है तो फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी एक बार ये देखो भाई, ऊपर की तरफ ये लाइट्स कितनी ज़्यादा एपिक लग रही है भाई। लाइट्स पे तो मैंने अभी फोकस किया, पजल तरीके से एकदम लाइट्स बना रखी हैं ये। खैर लाइट्स को छोड़ो गाइज, यहाँ पर स्टार्स बंद हो चुके हैं, पुलिस वालों ने मेरा पीछा छोड़ दिया है। बाकी अगर तुम लोग इंटरेस्टेड हो ऐसी कुछ और सीक्रेट बेसिस के वीडियोस देखने में तो यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हो हमारे एक से एक एपिक एपिक सीक्रेट बेसिस। बाकी वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।